आपने बहुत सारी ऐसी मूवी देखी होंगी जहां पर आतकवादी होते हैं और वह आचानक से कहीं पर रहने लग जाते हैं और पुलिस उनके उपर कुछ ऐसे ऐसे आपरेशन चलाती है और उनको धर दबोशती है और हमारे सामने ऐसी ही एक ऐसी मूवी की स्टोरी के जैसी कर खबर आई है जो कि पुलिस वाल ने एन आई ए ने कर दिखाई है एक आतकवादी वहां पर रह रहा था मजदूर बनके और वहां पर उन्होंने एन आई एन एक ऐसा जल बिचाया कि उसके लिए बनेंगे सबजी वाले तो चलिए जानते हैं यह कहां की खबर है और आपक यह पूरे मामले के बारे में पर उससे पहले अगर आपने हमारा चैनल भी सब्सक्राइब नहीं किया जली-जली ऐसाए्प साथ के साथ बढ़ा को भी दबा दीजिए और सास reglement करना मत भूली और साथ के साथ एक लाइक ठोकते हो जरूर जाईए तो शुरू करते हैं आज की दियूस आपको अगर याद होगा तो 2014 में पच्छमी बंगाल में एक बंब लास्ट हुआ था जिसकी वज़ा से काफी लोगों की मौत हो गए थी और काफी सारे लोग जखमी हो गए थे और वो हमला 2014 में उस बंब लास्ट में आया था जो की बंगाल में हुआ हो था और उसके बाद बहुत सारी पुलिस उसके पीछे लगी हुई थी ढूनने के लिए लगी हुई थी पर उनके हाथ में कुछ नहीं आ रहा था और बहुत समय के बाद एक जानकार भटान ने उनको बताया कि वो जो आतंवादी है वो चिपा हुआ है और वो चिपा हुआ इस तरीके से है कि वो आम जनता के बेच में आम इंसान के जैसे है वो एक घर में रह्रा है रेंट पे और ये मजदूर और एक प्इंटिंग का काम कर रहा है और जिस घर में वो रह रहा है उस मकान मालिक ने भी इसका पहचान पत्र वगएरा कुछ नहीं लिया है तो इसी वज़ा से वो बहुत ही असानी से रह रहा है तो यहाँ पर एक चीज यह आती है कि यह बहुत ही प्राब्लम वाली बात है अगर आपके घर में कोई भी ऐसा रेंट लेने के लिए कोई इनसान आये तो आपको उसके आईडी प्रूफ सब चीज़े लेनी चाहिए और साथ के साथ आपको नसदी की पुलिस टेशन में वो तरीके से आतकवादी को घर दे दिया कि वह वहाँ पर बैठ के कुछ ना कुछ प्लैन कर रहा था और आम जनता के बीच में था और यह बहुत ही खौंकार था और आप लोगों को हम बता दे कि इसने खुद ट्रेनिंग ली हुया फाइटिंग की ट्रेनिंग ली हुया बॉं जाल बिचाया कि जब उनको जानकारी मिली कि इन दौर में एक जगा पर एक महले में घर में रह रहा है एक जानकार के जरीए तब उन्होंने बिना कुछ सोचे समझे कि नहीं हमें कुछ ना कुछ अगर हम धर दबोचेंगे तो पता नहीं आजू-बजू के लोगों को क्या हो तो उन लोगों ने बहुत ही समझदारिये से काम लिया और उन्होंने उसके उपर नजर रखने शुरू की और नजर किस तरीके से रखा जाता तो अगर वो पुलिस ड्रेस में जाते या अपनी यूनिफॉर्म में जाते तो उस आतंगवादी को पता चल जाता और पता च सबजियां बेचते हैं उन्होंने उनका रूप धारन कर लिया और सबजियां वहाँ पर बेचने लग गए और वो जब सबजियां देते थे लोगों से और लोगों के साथ बात करते थे और उसकी पूरी जानकारी बटोरी और 15 अगस्त से दो दिन पहले उस शेक को वहाँ प और आज उसके ऊपर पुष्टाश चल रही है और आगे ये माना जा रहा है कि 15 अगस्त का उसका कुछ ना कुछ ऐसा प्लान हो सकता था जो अभी तक पुष्टाश में बाहर नहीं आया है क्योंकि 15 अगस्त से पहले ही उसको धर्दबो चासा तो गाईज ये बात बहुत ही सीरियस है अगर कोई भी ऐसा सक्षा के आजू-बाजू में नया दिखता है तो जादा बैटर है कि आप उनसे बात ना करें अगर आप बात करते हैं तो सिर्फ उतनी ही बात करें जितनी वो जानकारी आपको देनी चाहिए और ना कि आपने किसी भी चीज के बारे में अपन ही हक है और वो जानकारी अगर आपको ऐसा लगे कि वो इन्सान ऐसा वैसा नहीं है तो उसकी जानकारी आप पुलिस स्टेशन में दो क्योंकि आपके साफधानी आपके हाथ में है तो गाइस हमारी यह फिलम वाला सीन हमारे जो एन आई-ए की जो ऑफिसर उन्होंने कर निखा दिया इनको सल्यूट करना तो बनता है तो हमें एन आई-ए सल्यूट करके जरूर डालिए तो अगर आज की जानकारी आपको अच्छी लगी है तो प्लीज जाते-जाते एक लाइक ठोकते हो जरूर जहिए और अगर चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो